गाइस नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का इस पर्टिकुलर यूट्यूब चैनल में। मैं हूं आपका educator Virendra Singh. So GATE 2022 का अनाउंसमेंट जो है कर दिया गया है, मतलब GATE 2022 जो है वो आपका होने वाला है नेक्स्ट ईयर टू लाइक 2022 में, जो कि जनवरी इंडिया फरवरी फर्स्ट वीक में एग्ज़ाम होता है। अभी तक आपका डेट डिसाइड नहीं है, एग्जामिनेशन डेट, बट हाँ इन्होंने फॉर्म की डेट जो है वो निकाल दी है, मतलब एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो कब से स्टार्ट हो रहा है ये आपको बता दिया गया है। इस बार अच्छी चीज़ ये है कि GATE 2022 जो है वो ऑर्गेनाइज़ कर रहा है IIT Kharagpur. यहाँ पे नंबर दिया हुआ है जो कि आप रेफरेंस नंबर जब भी कोई इशू हो कॉल कर सकते हैं, ईमेल आईडी जो है उसका यूज़ कर सकते हैं। IIT Kharagpur जो है वेस्ट बंगाल में एस्टेब्लिश्ड एक one of the renowned IIT है, जो कि इस बार GATE 2022 को ऑर्गेनाइज़ करेगा। एक अच्छी चीज़ ये है कि एक कैंडिडेट अपीयरिंग वन और टू एक paper should fill only one application form. अगर आप किसी पेपर को जो है एक से ज़्यादा पेपर अपीयर कर रहे हैं तो आप एक ही एप्लीकेशन फॉर्म भरे, उसमें दोनों आप स्ट्रीम सेलेक्ट कर सकते हैं, मतलब एक ही फीस, एक ही एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस लगने वाली है, लेकिन आप दो से ज़्यादा स्ट्रीम को अपीयर करके दोनों को क्रैक कर सकते हैं। आप मल्टीपल एप्लीकेशन अगर देंगे तो उसमें एक ही एक्सेप्ट होगा, बाकी रिजेक्ट कर दिया जाएगा। सो अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। कब स्टार्ट डेट है thirty first of August. Opening date of online application portal is thirty first of August को है। इसके अलावा क्लोजिंग डेट जो है वो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर को है रेगुलर पीरियड में। अगर extension period with late fee, late fee के साथ फर्स्ट ऑफ अक्टूबर तक आप जमा कर सकते हैं। एंड डिफेक्टिव एप्लीकेशंस रेक्टिफिकेशंस के लिए ट्वेंटी सिक्स ऑफ अक्टूबर को दिखाए जाएंगे और फर्स्ट नवंबर तक आप जो है उसको रेक्टिफाई कर सकते हैं। अगर आप रेक्टिफाई आगे भी करना चाहते हैं, अगर कभी किसी वजह से मिस कर गए तो 12 नवंबर तक भी चांसेस, चांसेस हैं रेक्टिफाई करने का, लेकिन ये आपको एडिशनल फ़ी पे करना पड़ेगा इसके लिए। तो ये डेट अनाउंस किया गया है, यानी थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त से GATE का जो डेट है वो अनाउंस किया गया है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं सो GATE 2022 में जो है वो अनाउंस किया गया है दो new papers, one is geomatics engineering and second is a naval architecture and marine engineering. ये दो न्यू पेपर्स जो है GATE 2022 में नए लाए गए हैं। इसके अलावा जो है अगर टू पेपर का कॉम्बिनेशंस आप देखना चाहें तो इस बार दिया गया है। अगर आप बायोमेडिकल आपका प्राइमरी पेपर है तो आप B T E C I N XL दे सकते हैं, यानी कि B T biotechnology electronics instrumentation and आपके एक्सेल की बात करें तो। इसके अलावा अगर आप बी टी आपका प्राइमरी है तो आप बायोमेडिकल या एक्सेल दे सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कहते हैं कि यहाँ पे एक्सेल दे रहे हैं तो उसमें आप B T B M C Y E Y ये सारे भी दे सकते हैं। तो इस आप जो है दो पेपर सेलेक्ट कर सकते हैं।
दो एग्जाम्स दे सकते हैं एक साथ। आप चाहे तो बीटी के साथ बायोमेडिकल दीजिए, बीटी के साथ Lifescience दीजिए, Lifescience के साथ बायोटेक दीजिए, जो भी आपको सुटेबल लगता है आप दे सकते हैं। सो, यहाँ पे है candidate opting to appear in two subjects paper must have the primary choice of the paper as their default choice. आपको एक प्राइमरी चॉइस चूज करना पड़ेगा, जैसे बायोटेक ले रहे हैं कि एक्सेल ले रहे हैं, कुछ भी। And the second choice of paper has to be chosen from the allowed combination. Second जो है अलाउड कॉम्बिनेशन से आप चूज कर सकते हैं। Combination other than listed are not allowed. अगर इसमें से अलग कुछ करेंगे तो आपको अलाउड नहीं होने वाला है। सो, ये चीज़ ध्यान रखे रहिएगा। That like यहाँ पे ध्यान देने की कोशिश करिएगा कि that under the unforeseen circumstances certain combinations may be removed from the list in the above table at a later date. In such cases, fee paid toward the second paper will be refundable to the candidates. अगर सेकंड पेपर के लिए आपने फ़ी पे किया है तो वो रिफंडेबल हो जाएगा अगर किसी वजह से वो लिस्ट हटा दी जाती है तो। ये सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन की गई है। इसके अलावा अगर आप GATE 2022 के ऊपर बात करें तो क्वेश्चन पेपर पैटर्न के बारे में है, new pat-, pattern in A R papers उसमें है, और जैम 2022 भी अनाउंस किया गया, उसकी वेबसाइट पे भी जाके आप देख सकते हैं। ठीक है, so this is like question paper pattern जो है वहाँ से आप देखेंगे तो अलग-अलग तीन कंप्यूटर बेस्ड पेपर होता है, 3 घंटे का होगा, 29 सब्जेक्ट्स अलग-अलग है, जिसमें अगर क्वेश्चंस की बात करूँ तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, इसके अलावा जो है multiple select questions and numerical answer type, MSQ, MCQ and NAT type of question जो है आपको मिलेंगे। इसके अलावा इसमें जो चेक की जाएगी recall, comprehension, application, analysis and synthesis, इस चीज़ को चेक किया जाएगा। आपके कहते हैं कि क्या आप सही तरीके से रिकॉल कर पा रहे हैं, आपकी कॉम्प्रिहेंशन एबिलिटी है कि नहीं है, एप्लीकेशन स्किल कैसा है आपका, analysis and synthesis. 10 question general aptitude के होंगे और 55 क्वेश्चन सब्जेक्ट वाइज होंगे। टोटल 65 क्वेश्चंस होते हैं। एप्टीट्यूड का 15 मार्क का होता है, इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स करीब करीब 13 मार्क्स का आते हैं एंड सब्जेक्ट क्वेश्चंस करीब करीब 72 मार्क्स का होता है और टोटल मिला के ये जो है 100 मार्क्स का हो जाता है। ये उन पेपर्स में है जैसे कहते हैं कि distribution of in all papers except A R, C Y, E Y, C G, M A, P H, X H, X L, इन सब पेपर्स को छोड़ के बाकी सारे पेपर्स में यही होता है। इसके अलावा इन पेपर्स में जो होता है जनरल एप्टीट्यूड 15 मार्क्स का होता है, इसके अलावा सब्जेक्ट क्वेश्चंस 85 मार्क्स के होते हैं, टोटल 100 मार्क्स का होता है। तो ये चीज़ चलती है। नेगेटिव मार्किंग के लिए आपको एक नंबर वाले क्वेश्चन में 1/3 नेगेटिव मार्किंग होगा, 2 नंबर वाले में 2/3 होंगे। No negative marking for M S Q and NAT. There is a great thing कि एम एस क्यू और नेट में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो जब भी ये क्वेश्चंस आए तो इनको ज़रूर ऑप्ट करें, छोड़े ना, क्योंकि आपका कुछ जाता नहीं है। अगर गलती से सही भी हो गया तो आपका एक एडवांटेज हो जाएगा। पेपर कोड यहाँ पे दिया गया है, क्वेश्चंस दिए गए हैं कि इसमें कौन सा होगा। तो मोस्टली जो केसेस है यहाँ पे बीटी, अ, में आपके पंद्रह पचासी सौ एक सौ अस्सी मिनट मिलेंगे, 3 घंटा मिलेगा, तो आप इस तरीके से देख सकते हैं। इसके अलावा कई सारे इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं, एग्जामिनेशन सिटीज़ के बारे में देख सकते हैं, कहाँ कहाँ पे कौन कौन सी एग्जामिनेशन सिटीज़ है।
एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक करिए, टू पेपर कॉम्बिनेशंस एंड कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होंगे, ये सारी चीज़ें। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो फीमेल कैंडिडेट पर पेपर जो होगा, ध्यान दीजिएगा पर पेपर दिया गया, मतलब आपको पेपर का फ़ी देना पड़ेगा। अगर रेगुलर पीरियड में पर पेपर 750 होगा, S T, S C, S T, P W D पर पेपर जो है 750 है and allow other candidates पर पेपर 1500 है। मतलब जो मैंने अभी बोला था वो चीज़ की एक पेपर में एक ही एप्लीकेशन में दो पेपर, यानी एक ही फीस में दो पेपर हो जाएगा, ऐसा नहीं है। फीस आपको दोनों की पे करनी पड़ेगी, जितने पेपर आप दे रहे हैं उतने पेपर की फ़ीस आप यहाँ पे पे करने वाले हैं। इसके अलावा एग्जामिनेशन सिटीज़ थे, आप कॉन्टैक्ट अस में जाके वहाँ पे इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। इन्फॉर्मेशंस को जो है पोस्टर डाउनलोड कर सकते हैं या पूरा का पूरा जो रिलीज डेट क्या है वो सारी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं। So these are the cases for like GATE 2022। और अगर आप जो है इस GATE के फॉर्म में फिल कर रहे हैं तो जैसा कि बार-बार आपको पता है कि eLearnam आपके लिए लेके आएगा GATE 2022 का बैच, जो कि स्टार्ट होगा फर्स्ट ऑफ अक्टूबर से। सो वहाँ के लिए आप इंतज़ार करें और तब तक के लिए basic videos, YouTube videos, free sessions on eLearnam app. eLearnam के ऐप पे डीबीटी का क्रैश कोर्स चल रहा है, icmr का क्रैश कोर्स में भी आने वाला है। तो आप जो है अभी तक अगर ऐप को इंस्टॉल नहीं किए हैं तो जाइए प्ले स्टोर पे eLearnam के ऐप को इंस्टॉल करिए और बहुत सारे फ्री कंटेंट को एक्सेस करिए और पेड कंटेंट अगर आप लेना चाहते हैं तो भी ले सकते हैं। Thank you so much guys for watching, all the best and लग जाइए प्रिपरेशन में <laughs> क्योंकि अनाउंसमेंट होती जा रही हैं, CSIR भी जल्दी आएगा। Bye bye.